हेलो दोस्तों, मैं प्रीति और स्वागत है आप सभी का मेरे healthy and tasty food recipe में। तो जैसे कि आप सभी को पता है कि दिवाली आने वाली है, मिठाइयों का काफ़ी ज़्यादा आदान प्रदान होता है। तो आज मैं आपके लिए लाई हूँ बहुत ज़्यादा टेस्टी और दानेदार बेसन के लड्डुओं की रेसिपी। बिना स्किप के वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो यहाँ पे मैंने फ्राई पैन में थोड़ा सा घी ऐड कर लिया है। एक ही बार हमने पूरा घी ऐड नहीं करना है। और यहाँ पे मैंने ढाई सौ ग्राम के बराबर बेसन लिया है। ये मैंने बारीक बेसन लिया है। अब हमने इसको घी के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है। यहाँ पे मेरा घी थोड़ा सा कम लगा मुझे, तो मैंने थोड़ा सा घी इसमें और ऐड कर लिया है। आप भी ऐसे ही थोड़ा थोड़ा करके घी ऐड कीजिएगा। और यहाँ पे मेरा जो गैस का फ्लेम है वो मीडियम टू लो रखा है। हाई फ्लेम पे हमने बेसन को बिल्कुल भी नहीं फ्राई करना है। अब यहाँ पे देख सकते हो कि बेसन से हमारा घी छूट रहा है, तो इस स्टेज पे हमने बेसन को कंटिन्यू चलाना है, मीडियम फ्लेम पे रखना है गैस को। और बेसन बनाने में हमको बहुत ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि हमने इसको बिना रुके कंटिन्यू चलाना है, तभी इसका स्वाद बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरे बेसन से घी अच्छे से छूट गया है। अब लड्डू को दानेदार बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो चम्मच के बराबर पानी ऐड किया है। पानी ऐड करने से क्या होता है कि बेसन हमारा अच्छे से फूल जाता है और लड्डू हमारे दानेदार बनते हैं। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। यहाँ पे मेरे साथ बेसन को फ्राई करते हुए एक प्रॉब्लम आ गई थी कि जो मैंने बेसन लिया था उसने बाद में बहुत ज़्यादा घी छोड़ना स्टार्ट कर दिया था। ये प्रॉब्लम आप लोगों के साथ भी हो सकती है, क्योंकि कोई बेसन ज़्यादा घी ऑब्जर्व करता है, कोई कम करता है। तो हमने यहाँ पे घबराना नहीं है। मेरे पास एक ट्रिक है जिसे हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है। तो हमने यहाँ पे आधी कटोरी के बराबर सूजी लेनी है, जिसको रवा भी बोलते हैं, और हमने इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से रोस्ट कर देना है। ज़्यादा भी रोस्ट नहीं करना है, बस इसको हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने देना है, क्योंकि इसने बाद में बेसन के साथ भी भुनना है। तो यहाँ पे मैंने आधी कटोरी के बराबर बेसन के साथ सूजी को ऐड कर लिया था। अब हमने इन दोनों को अच्छे से मिक्स करते हुए दो तीन मिनट तक फ्राई करना है। और सूजी को बेसन के साथ ऐड करने से क्या होता है ना कि जो लड्डू हैं वो और भी ज़्यादा दानेदार बनते हैं और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। हमने यहाँ पे चीनी ऐड नहीं करी है और यहाँ पे हमारा बेसन सूजी भुन के अच्छे से तैयार हो गया है। इससे अच्छे से खुशबू आने लग गई है और इसका कलर भी चेंज हो गया। इस स्टेज पे हमने चीनी को बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। चीनी को यहाँ पे ऐड करने से क्या होगा ना कि चीनी मेल्ट हो जाएगी और ये हमारा मिश्रण और ज़्यादा पतला हो जाएगा। तो हमने इसको ठंडा करने के लिए छोड़ देना है, उसी के बाद चीनी ऐड करनी है। यहाँ पे मेरा मिश्रण अच्छे से ठंडा हो गया है। इसके बाद मैंने एक कटोरी के बराबर चीनी को ग्राइंड कर लिया था। हमने इसको दरदरा ग्राइंड करना है। अब हमने इसको बेसन के साथ अच्छे से मिक्स कर देना है। कई लोगों को शिकायत रहती है कि Beasn ke laddu खाते हुए गले में चिपकते हैं, तो ये प्रॉब्लम तभी आती है जब आपने बेसन को अच्छे से फ्राई ना किया हो। अब यहाँ पे मेरे लड्डू का मिश्रण बनके बिल्कुल तैयार है। लड्डू का साइज़ मैंने यहाँ पे मीडियम से थोड़ा सा कम रखा है। आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा उसका साइज़ रख सकते हैं। घर में कोई भी फंक्शन हो या त्यौहार हो या बच्चों का बर्थडे हो, तो ये रेसिपी आप ज़रूर से ट्राई कीजिए। और इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप फॉलो करते हुए अगर आप लड्डू बनाओगे तो आपके लड्डू बहुत ज़्यादा टेस्टी और दानेदार बनेंगे।
अगर आपको मेरी ये आज की रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आगे शेयर कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि जो भी मेरी आगे नई वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे।